नमस्कार किसान भाइयों, मैं हूं पवन और आपका स्वागत है आपके अपने channel Pavan group of agriculture में। किसान भाइयों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे चने में लगने वाले प्रमुख कीट फली छेदक के बारे में और झुलसा रोग के बारे में। किसान भाइयों, फसलों में कीट व रोगों का प्रकोप हर मौसम में देखने को मिलता है, लेकिन सर्दियों में तापमान कम रहने से फसलों में कीट व रोग लगने की संभावना ज़्यादा होती है। यदि समय पर इन कीटों व रोगों का नियंत्रण नहीं किया जाए तो उत्पादन में कमी आती है। कई बार इन कीट व रोग की वजह से पूरी की पूरी फसल चौपट हो जाती है। किसान भाइयों, इसलिए इसका समय पर नियंत्रण करना बहुत ही आवश्यक है। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे चने की फसल पर फली छेदक कीट व झुलसा रोग के नियंत्रण के बारे में। इस समय देश में कई भागों में चने की फसल लगी हुई है। रबी फसलों में गेहूं के बाद चना ही सबसे महत्वपूर्ण फसल माना जाता है। इसके बाजार में भाव भी अच्छे मिलते हैं। किसान भाइयों, सबसे पहले बात करते हैं फली छेदक की। तो किसान भाइयों, यह एक हरे रंग के कीट होते हैं जो एक दशमलव दो पाँच इंच लंबी होती है, जो बाद में भूरे रंग की हो जाती हैं। शुरुआत में चने की पत्तियों को खा जाती हैं, इसके बाद फली लगने पर उनमें छेद करके दाने को खोखला कर देती हैं। इससे दाना नहीं बन पाता है और फसल खराब हो जाती है। फली छेदक के रोकथाम के लिए किसान भाइयों, जैविक नियंत्रण हेतु जनवरी से फरवरी माह में पाँच से छः फेरोमोन ट्रैप प्रति हेक्टेयर में आप लगाएं। रासायनिक नियंत्रण हेतु फूल आने से पहले तथा फली लगने के बाद इमामेक्टिन बेंजोएट पाँच परसेंट एफ जी का पंद्रह ग्राम दवा पंद्रह लीटर पानी में घोलकर छिड़काव करना चाहिए या डेल्टामेथ्रिन ग्यारह परसेंट ई सी का पच्चीस एम एल दवा पंद्रह लीटर पानी में घोलकर छिड़काव करने से जो है फली छेदक का प्रकोप हमारे फसल में नहीं होता है। किसान भाइयों, अब बात करते हैं चने में झुलसा रोग की। तो किसान भाइयों, झुलसा रोग के कारण चने की निचली पत्तियां पीला पड़कर झड़ने लगती हैं तथा फलियां भी कम बनती हैं। प्रारंभ में पत्तियों पर बैंगनी रंग के धब्बे बनते हैं जो बाद में बड़े होकर भूरे हो जाते हैं, जिससे फूल मर जाते हैं और फलियां भी कम बनती हैं। किसान भाइयों, इसके रोकथाम के लिए झुलसा रोग के जब भी आप लक्षण दिखाई देते हैं उसी समय आपको मैंकोजेब पचहत्तर परसेंट डब्ल्यू पी दो ग्राम प्रति लीटर पानी में घोलकर छिड़काव करना है।